तो हाँ भाई करें शुरू। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम कंपेयर करने वाले हैं, एक तरफ है Poco F3 GT and दूसरी तरफ है Realme X7 Max। दोनों फोन ऑलमोस्ट सेम स्पेसिफिकेशन के साथ आते हैं, लेकिन एक विनर होता है ना भाई। तो आज इस वीडियो के अंदर आपका भाई बताएगा कि कौन सा फोन आपके लिए ज्यादा अच्छा होने वाला है। तो वीडियो पूरी देखना शुरू से लेकर एंड तक, और वीडियो अच्छी लगे तो लीव अ लाइक, 10,000 लाइक्स का एम करते हैं, 2000 कमेंट का। और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देना, बिल्कुल फ्री है और माता रानी का बहुत सारा प्यार भी मिलेगा। खैर आज की हमारी वीडियो स्पॉन्सर करी है वंडर शेयर Dr.Fone ने। तो अगर आप एक फोन से दूसरे फोन में स्विच करने की सोच रहे हो तो ये सॉफ्टवेयर आपकी बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। आप इसे अपने पूरे डेटा को transfer कर सकते हो एक फोन से दूसरे फोन में, चाहे आप डिफरेंट प्लेटफॉर्म में भी स्विच कर रहे हो जब भी। एंड आपको पता होगा जब हम डिफरेंट प्लेटफॉर्म में स्विच करते हैं iOS to Android या Android to iOS, तो व्हाट्सएप डेटा को लेकर बहुत दिमाग लगाना पड़ता है कि इसे कैसे transfer करें। तो आप इस सॉफ्टवेयर की मदद से कुछ सिंपल स्टेप्स और कुछ मिनटों के अंदर ही transfer कर सकते हो अपने व्हाट्सएप डेटा को एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म में। एंड यही नहीं, अगर आप एंड्रॉइड टू एंड्रॉइड भी अपने व्हाट्सएप डेटा को transfer कर रहे हो और आपका डेटा 2-3 जीबी का है, तो आप उसे पहले अपलोड करते हो फिर डाउनलोड करते हो, बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो अब आपको इतना टाइम लगाने की जरूरत नहीं है, आप इस सॉफ्टवेयर से कुछ मिनटों के अंदर ही अपने पूरे डेटा को transfer कर सकते हो, चाहे वो कितना भी हो। तो ये भाई बहुत ज़्यादा यूजफुल सॉफ्टवेयर मुझे लगता है एंड मैं इसे यूज़ भी करता हूँ पर्सनली। कभी कभी कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको हम संभाल कर रखते हैं फ़ोन में एंड वो गलती से डिलीट हो जाती हैं, तो आप उन सब चीज़ों को इस सॉफ्टवेयर की मदद से रिकवर भी कर सकते हो। एंड मैं इसे एक काम के लिए और यूज़ करता हूँ सॉफ्टवेयर को, वो है जब भी मैं अपने फ़ोन को सेल करता हूँ तो मैं इससे पूरा डेटा इरेज कर देता हूँ, जिससे वो कभी भी रिकवर नहीं हो सकता। साथ ही अगर आप अपने फ़ोन के स्क्रीन को लॉक करके भूल जाते हो कि आपने पासवर्ड क्या रखा है, तो आप अपने फ़ोन की स्क्रीन लॉक को भी इस सॉफ्टवेयर की मदद से अनलॉक कर सकते हो। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एक बार ट्राई जरूर करना। तो सबसे पहले यहाँ पर स्टार्ट करेंगे कुछ बेसिक से। तो दोनों ही फोन 5G और रियलमी ने ये चीज़ कंफर्म की हुई है कि इसके अंदर 7 5G के बैंड है, वहीं पर पोको ने कुछ भी नहीं बताया, तो कुछ तो गड़बड़ है। दया दया दरवाजा तोड़ो।
ये क्या कर रहे हैं? मेरी नौकरी चली जाएगी। मेरे पास चाबी है इसकी।
<laughs> खैर यहाँ पर दोनों के अंदर ही आप दोनों नैनो सिम यूज कर सकते हैं, बट यहाँ पर मेमोरी एक्सपेंड किसी फोन के अंदर नहीं कर सकते। दोनों के अंदर L P D D R four X RAM दी गई है, यू एफ एस 3.1 की स्टोरेज दी गई है। बट यहाँ पर जब मैंने टेस्ट किया तो ऑन पेपर रियलमी के अंदर रीडिंग और राइटिंग स्पीड ज़्यादा अच्छी देखने के लिए मिली। एंड अगर मैं ऑन पेपर वाली चीज़ को साइड कर दूँ एंड Practical Test की बात करूँ तो यहाँ पर डे टू डे लाइफ में या तो ये कह लो कि एनिमेशन की वजह से या कुछ भी, यहाँ पर रियलमी जल्दी ऐप ओपन कर देता है और इसकी एनिमेशन बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है पोको के कंपेरिजन में, और ये चीज़ आप यहाँ पर देख भी सकते हैं। बाकी यहाँ पर दोनों फोनों के अंदर आपको 120 हर्ट्ज का पैनल दिया गया है और दोनों के अंदर डायमेंसिटी 1200 की पावर दी गई है। अब जब मैंने टेस्ट करा दोनों के 120 हर्ट्ज को तो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है। एंड मैंने आपको पहले ही बताया था कि डायमेंसिटी 1200 हाई Refresh rate को बहुत अच्छे से हैंडल कर लेता है। दोनों के अंदर कोई फ्रेम ड्रॉप, कोई लैग मुझे देखने के लिए नहीं मिला। एंड जैसे कि पोको के डिवाइस के अंदर होता था MIUI की वजह से, सॉरी MIUI की वजह से, कि वहां पर ऐप क्रैश वगैरह देखने के लिए मिलता था, तो अब ऐसा कुछ भी देखने के लिए मुझे नहीं मिला। तो पोको के अंदर ये सारी चीज़ें इंप्रूव कर दी गई हैं एंड ये काफ़ी अच्छे से परफॉर्म कर रहा है। बाकी यहाँ पर अगर आप ऑन पेपर पे बिलीव करते हो तो मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर मैंने दोनों के अंदर एन टू टू रन कराया और टेस्ट आप देख सकते हैं रियलमी के अंदर स्कोर थोड़ा बेटर देखने के लिए मिला। एंड यही नहीं, यहाँ पर जब मैंने सीपीयू थ्रोटल टेस्ट रन कराया, या तो ये बोल रहा हूँ कि रियलमी को आए हुए कुछ टाइम हो गया, इसमें अपडेट आई उसके बाद ये थोड़ा सा इंप्रूव हो गया है। जहां पर पोको का सीपीयू सेवेंटी परसेंट परफॉर्म करता है, वहीं पर रियलमी का सेवेंटी एट परसेंट परफॉर्म करता है सीपीयू। तो यहाँ पर थोड़ा सा बेटर देखने के लिए मिल रहा है मुझे रियलमी हर एक सिचुएशन के अंदर। बाकी यहाँ पर एक टेस्ट मैं रन कराता हूँ, अगर आप मुझे पहले से फॉलो करते हो, थ्री डी मार्क। तो थ्री डी मार्क पहले शाओमी के फोन के अंदर अच्छे से रन करता था, बट अभी क्या है ना, शाओमी ने इसके सर्वर को अनेबल कर दिया है, जिसकी वजह से आप इसे रन नहीं करा सकते और अब हम ये चेक नहीं कर सकते कि कौन आपको ज़्यादा अच्छे एवरेज एफपीएस देगा। तो ये टेस्ट अब रन नहीं कराया जा सकता शाओमी के फ़ोनों के अंदर, और रियलमी के अंदर अभी ये चीज़ हो सकती है। बाकी यहाँ पर अगर आप वीडियो एडिट करना चाहते हो तो हमने सेम फाइल डाली, सेम एक्सपोर्ट सेटिंग रखी, एंड जब हमने एक्सपोर्ट किया तो दोनों के अंदर सेम टाइम में एक्सपोर्ट होता है। तो इस चीज़ में बिल्कुल इक्वल है दोनों फोन। तो यहाँ पर ये बात हो गई Video editing वगैरह की। अब बात कर लेते हैं जो लोग बीजीएमआई में चिकन डिनर करना चाहते हैं उसकी। तो सबसे पहले सेटिंग्स की बात करेंगे। तो रियलमी को आए हुए काफी दिन हो गए हैं, जिसकी वजह से इन्होंने स्मूथ में 90 एफपीएस का ऑप्शन दे दिया है। बाकी सेटिंग्स के अंदर आपको 60 एफपीएस का ऑप्शन मिलता है और यहाँ पर आपको अल्ट्रा एचडी तक का ऑप्शन दिया गया है, बट यहाँ पर आप 45 एफपीएस में प्ले कर सकते हो। वहीं पर पोको अभी अभी आया और इसके अंदर आपको सेटिंग्स मिलती है स्मूथ में एक्सट्रीम का ऑप्शन, बाकी आपको सेटिंग्स में सिर्फ 45 एफपीएस का ऑप्शन दिया गया है। तो पोको इसे जल्दी अनलॉक कर सकता है, बट अभी इसके अंदर अनलॉक नहीं है। बाकी यहाँ पर पोको के पास एक एडवांटेज ये मिल जाती है कि इसके अंदर आपको गेमिंग ट्रिगर्स दिए गए हैं दोस्तों, जिसे आप स्लाइडर से ओपन करके यूज कर सकते हो। बट यहाँ पर इस फोन की विड्थ थोड़ी ज्यादा है, जिसकी वजह से अगर आपकी फिंगर्स छोटी हैं तो जब आप इससे गेम प्ले करोगे तो थोड़ा सा आपको दिक्कत हो सकती है मेरी तरह। बाकी आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताना कि आपको गेमिंग ट्रिगर्स से खेलना पसंद है या नहीं है। अब यहाँ पर सीधा मैं बता दूं गेमिंग परफॉर्मेंस को लेकर तो दोनों की परफॉर्मेंस ऑलमोस्ट इक्वल है, बट रियलमी के अंदर आपको जैसे 90 एफपीएस का ऑप्शन मिलता है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो गेम प्ले वो बहुत ज़्यादा स्मूथ फील होता है। बाकी यहाँ पर मेरे को कोई भी फर्क नहीं मिला, दोनों के अंदर भाई काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस मिली है। तो ये बात हो गई परफॉर्मेंस की। अब मूव करते सीधा दोनों की Display की तरफ। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करेंगे दोनों की प्रोटेक्शन से। तो रियलमी के अंदर आपको ड्रैगन ट्रेल की प्रोटेक्शन दी गई, वहीं पर पोको में मिलती है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन। अब यहाँ पर दोनों के अंदर ओलेड पैनल है full H D plus one twenty hertz के साथ। वन ट्वेंटी हर्ट्ज की हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। दोनों की display H D R ten plus certified है। एंड मैं बता दूं कि पोको बोलता है कि यहाँ पर आपको टेन बिट Display दी गई है, जिसकी वजह से कलर ज़्यादा अच्छे मिलेंगे, जैसे कि मी इलेवन लाइट के अंदर थे। तो यहाँ पर मैंने जब साइड बाय साइड कंपेयर किया तो मुझे कोई भी कलर्स में डिफरेंस नहीं मिला। इवन अगर आप एच डी आर में कोई कॉन्टेंट प्ले करते हो दोनों ही Display के अंदर, तो रियलमी की Display यहाँ पर ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करती है। आप खुद देख सकते हैं कि इसके अंदर जो डिटेल्स हैं वो थोड़ी ज़्यादा अच्छी देखने के लिए मिलती हैं। तो यहाँ पर ये फर्क मुझे देखने के लिए मिला। अब यहाँ पर पोको ने आउटडोर पीक ब्राइटनेस तो नहीं बताई, लेकिन इंडोर पीक ब्राइटनेस बताई गई। यहाँ पर 500 निट्स की और वहीं पर Realme के अंदर 1000 निट्स की आउटडोर पीक ब्राइटनेस। तो यहाँ पर इंडोर के अंदर तो भाई जो पोको है वो काफी अच्छा परफॉर्म करता है। इवन जब मैं आउटडोर ले गया था तो पोको की पीक ब्राइटनेस ज्यादा अच्छी देखने के लिए मिली मुझे Realme के कंपैरिजन में। बट यहाँ पर कुछ टाइम के बाद ही जो पोको की Display वो ब्राइटनेस ड्रॉप कर लेती है, जिसकी वजह से Realme की Display ज्यादा ब्राइट फील होती है। तो यहाँ पर दोनों के पास ये एडवांटेज और ये डिसएडवांटेज है। बाकी मैं बताना चाहूंगा कि पोको का जो पंच होल है वो थोड़ा सा छोटा है अगर आप गौर से देखोगे, और वहीं पर चिन भी थोड़ी सी छोटी है Realme के कंपैरिजन में। एंड यहाँ पर दोनों ही Display Widevine L one certified तो हैं, लेकिन जब मैंने दोनों के अंदर भाई ओटीटी प्लेटफॉर्म पे कंटेंट स्ट्रीम करा तो फुल एचडी में कंटेंट स्ट्रीम तो करती हैं, लेकिन यहाँ पर जो Realme की Display थोड़े ज़्यादा अच्छे कलर शो करती है, वहीं पर पोको की Display में थोड़ा सा रेड टिंट मिला मुझे, जैसे कि आप भी खुद यहाँ देख सकते हैं। और लोकी किस किस ने देखी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। अब यहाँ पर सीधा चलते हैं दोनों के Fingerprint sensor की तरफ। तो Realme में आपको इन Display मिलता है और वहीं पर पोको में आपको साइड Fingerprint sensor. तो पोको को यहाँ पर इन Display Fingerprint sensor देना चाहिए था, अब यहाँ पर इन्होंने पैसे बचाने के लिए साइड Fingerprint sensor दिया है। हालांकि इसकी स्पीड थोड़ी ज़्यादा अच्छी है Realme के कंपैरिजन में, तो ये डिपेंड करता है आप पर कि आपको कौन सा ज़्यादा अच्छा लगता है, साइड Fingerprint sensor या इन Display, वो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताना। नेक्स्ट यहाँ पर Haptics की बात कर ले तो Haptics दोनों फोनों के काफी अच्छे हैं, लेकिन यहाँ पर पोको के अंदर आपको थोड़ी ज्यादा वेरिएशन मिलती है, प्लस ये थोड़े से ज्यादा दमदार मुझे फील हुए। तो ये बात हो गई है दोनों की भाई Display की। अब बात कर लेते हैं दोनों के Cameras की। तो दोनों में आपको फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का कैमरा सेंसर दिया गया है, यहाँ पर आप वीडियो देखिए।
तो अभी यहाँ पर वीडियो दोनों फ़ोनों से रिकॉर्ड हो रही है एंड मैं ये कह सकता हूँ कि पोको की Display थोड़ी ज़्यादा ब्राइट देखने में लग रही है यहाँ पर। बाय the way दोनों ही फ़ोन 1080p 30 FPS में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं एंड दोनों में स्टेबलाइजेशन मुझे ठीक लग रही है। यहाँ पर आप मुझे ऑडियो और वीडियो क्वालिटी के बारे में कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि किसकी आपको क्वालिटी ज़्यादा अच्छी लग रही है।
तो स्टेबलाइजेशन इंप्रूवमेंट भाई दोनों को चाहिए। और यहाँ पर मैं सीधा बताऊं तो मेरे को वीडियो क्वालिटी की बात करूं या ऑडियो के अंदर नॉइस कैंसिलेशन की बात करूं, Realme थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगा, थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। अब यहाँ पर सीधा मूव करें फोटोज की तरफ तो भाई पोको के अंदर और Realme के अंदर डायनेमिक रेंज लगभग बराबर सी है, बट यहाँ पर पोको के अंदर हाई कॉन्ट्रास्ट देखने के लिए मिलता है और वहीं पर Realme के अंदर वाइट वाइट देखने के लिए मिलता है। ये वाइट इस कर देता है इमेज को, यहाँ पर वाइट बैलेंस की मुझे थोड़ी गड़बड़ी लगी। डिटेल्स की बात करें तो पोको के पास यहाँ पर डिटेल्स थोड़ी ज़्यादा अच्छी हैं और वहीं पर पोर्ट्रेट मोड के अंदर एज डिटेक्शन दोनों का ऑलमोस्ट इक्वल है, लेकिन जैसे पोर्ट्रेट मोड लगता है तो पोको के अंदर लाइट कंट्रोल इतनी अच्छी नहीं होती और वहीं पर Realme अगेन वाइट वाइट ही रखता है इमेज को। तो दोनों को इंप्रूवमेंट की जरूरत है, दोनों के कैमरा इतने कंसिस्टेंट नहीं है। तो ये बात होगी फ्रंट कैमरे की। अब बात कर लेते हैं बैक कैमरा सेंसर की। तो दोनों के अंदर 64 मेगापिक्सल का बैक कैमरा सेंसर दिया गया है विद EIS, दोनों के अंदर OIS नहीं है। और स्टेबलाइजेशन में सीधा कहूंगा कि Realme की तरफ जाना, और यहाँ पर जो कलर्स हैं वो भी Realme के थोड़े ज़्यादा अच्छे देखने के लिए मिले। यहाँ पर जो पोको है इसके अंदर मुझे एक्सपोजर शिफ्ट की थोड़ी प्रॉब्लम लगी और स्टेबलाइजेशन भी Realme के कंपेरिजन में इतनी अच्छी नहीं लगी।
तो ये बात हो गई वीडियो की। अब बात कर लेते हैं फोटोज की। तो फोटो के अंदर अगेन जैसे कि हमने फ्रंट कैमरे में देखा था, हाई कॉन्ट्रास्ट की प्रॉब्लम भाई पोको के पास, और वहीं पर रियलमी वाइट कर देता है इमेज को। तो यहाँ पर मैं दोनों को ही कहूंगा कि इंप्रूवमेंट की जरूरत है। बाकी डिटेल्स मुझे दोनों के अंदर ऑलमोस्ट बराबर लगी हैं। एंड अगेन अगर आप पोर्ट्रेट मोड लगाते हो तो आप फिर देख सकते हो कि यहाँ पर एज डिटेक्शन तो दोनों का बराबर है लगभग, लेकिन जो लाइट कंट्रोल है वो भाई रियलमी का मुझे ज़्यादा अच्छा लगा। नेक्स्ट यहाँ पर अल्ट्रा वाइड की बात करें तो दोनों के अंदर एट मेगापिक्सल का ultra wide angle camera sensor दिया गया, दोनों का फील्ड ऑफ व्यू लगभग बराबर ही है। और यहाँ पर अगेन वही कलर्स में डिफरेंस देखने के लिए मिला। तो यहाँ पर मैं सीधा से कहूंगा कि फोटोज में दोनों को कैमरा इंप्रूवमेंट की जरूरत है, लेकिन वीडियो की बात करूँ तो मैं रियलमी को यहाँ पर पिक करना चाहूंगा। नेक्स्ट यहाँ पर हम आपको बता दें दोनों के अंदर मैक्रो कैमरा सेंसर भी दिया गया है और यहाँ पर पोको थोड़ा सा अच्छा परफॉर्म कर जाता है। तो ये बात हो गई Cameras की। तो अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपको व्हाइट वाली फोटोज पसंद है या हाई कॉन्ट्रास्ट वाली फोटो पसंद है। तो अब मूव करते हैं नेक्स्ट In-Hand Feel और Build की तरफ। तो सबसे पहले बात करेंगे दोनों के वेट से। तो रियलमी का वेट है यहाँ पर 177 ग्राम और वहीं पर पोको का वेट है 205 ग्राम। अब यहाँ पर ये वेट की बात हो गई। अब मैं सीधा से बता देता हूँ कि दोनों फोन अलग अलग ऑडियंस को टारगेट करते हैं। लाइक किसी को एक परफेक्ट In-Hand Feel वाला फोन चाहिए, दूसरा यहाँ पर काफी सारे लोग ऐसे जिनको एक सॉलिड बिल्ड वाला फोन चाहिए। तो अगर आप सॉलिड बिल्ड वाला फोन ढूंढ रहे हो तो मैं कहूंगा कि पोको की तरफ सीधे चले जाओ, क्योंकि यहाँ पर बैक में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन मिलती है, साथ ही साइड का फ्रेम एल्यूमिनियम का है। वहीं पर जो रियलमी है इसकी बैक और साइड में आपको प्लास्टिक ही मिलती है, लेकिन रियलमी ज्यादा पतला फोन है पोको के कंपैरिजन में, प्लस इसकी विड्थ कम है जिसकी वजह से इसकी In-Hand Feel काफी ज्यादा कमाल की है पोको के कंपैरिजन में। तो यहाँ पर ये दोनों फोन अलग अलग ऑडियंस को टारगेट करते हैं। और यहाँ पर डिजाइन की बात करें तो डिजाइन दोनों का अच्छा है, लेकिन मेरे को पर्सनली भाई पोको का डिजाइन थोड़ा सा ज्यादा अच्छा लगा। तो अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको किसका डिजाइन ज्यादा अच्छा लग रहा है। बाकी यहाँ पर कैमरा मॉड्यूल में पोको के अंदर नोटिफिकेशन एलईडी दी गई है, जब भी कोई नोटिफिकेशन आएगी आप गेम मोड ऑन करके गेम प्ले कर रहे हो तो ये ग्लो करती है और ये काफी ज्यादा कूल लगती है। तो ये बात होगी In-Hand Feel वगैरह की। अब मूव करते हैं सीधा, जैसे कि ये फोन टारगेट करके बनाया गया है गेमर्स को पोको, बट यहाँ पर 3.5 mm जैक की शक्ति तो दी नहीं है इन्होंने भाई, 3.5 mm जैक नहीं है इस फोन के अंदर, वहीं पर रियलमी के अंदर ये मिलता है। तो ये एक डिसएडवांटेज आ जाती है पोको के फोन के साथ, बट इन्होंने बॉक्स के अंदर 3.5 mm jack to type C adapter दिया है, लेकिन भाई 3.5 mm जैक होता तो मजा ही आ जाता। खैर यहाँ पर दोनों के अंदर स्टीरियो Speakers दिए गए हैं, लेकिन यहाँ पर साउंड जो है भाई वो पोको की मुझे ज्यादा क्लीन लगी, लाउड तो दोनों ही बराबर है। अब यहाँ पर ये बात होगी साउंड की। अब मूव करते सीधा दोनों के Battery की तरफ। तो यहाँ पर रियलमी के अंदर आपको 4500 mAh की Battery मिलती है विद 50 वोट फास्ट चार्जिंग, और ये फोन चार्ज होता है 0 टू 100 सिर्फ 58 मिनट्स के अंदर। वहीं पर पोको के अंदर 5020 mAh की Battery मिलती है और इसके साथ 67 वोट का फास्ट चार्जर दिया गया है, और ये 0 टू 100 चार्ज होता है सिर्फ 50 मिनट्स के अंदर। तो यहाँ पर Battery बड़ी है उसके बाद भी ये जल्दी चार्ज हो जाता है, बट यहाँ पर Battery बड़ी है उसके बाद भी जो Battery बैकअप है वो भाई रियलमी का थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा मैंने नोट किया डे टू डे लाइफ में।
तो यही था इन दोनों फोनों के बारे में। अब देखा जाए तो यहाँ पर इतना डिफरेंस नहीं है, टोटली डिपेंड करेगा आप पर। लाइक आपको जो पबजी है उसमें सेटिंग्स अनलॉक का वेट करना है नहीं करना, आपको Cameras किसके ज़्यादा अच्छे लगे। Display तो मैं कहूँगा कि रियलमी की कहीं ना कहीं थोड़ी बेटर है। तो अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको कौन सा फोन ज़्यादा अच्छा लगा। सो दैट्स इट गाइस, मिलते हैं जल्दी कूल और एक्साइटिंग वीडियो में। तो जब तक के लिए जो मन में आएगा इसको करें do watch your heart, stay tuned with HFV unbox guys, bye.